इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा टॉटनम वर्सेस लिवरपूल के बीच। मैच का वेन्यू होगा टॉटनम, रात में 10 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों लिवरपूल के बारे में आप जानते होंगे, प्रीमियर लीग का one of the best club माना जाता है और इस season one of the favourites है प्रीमियर लीग टाइटल जीतने के लिए। इनका मैच है टॉटनम से, जो कि एक और टॉप प्रीमियर लीग क्लब है, बट इस सीजन शुरुआत अच्छी नहीं रही, फिर मैनेजर चेंज हुए और न्यू मैनेजर कॉन्टे के अंडर में अब इन्होंने धीरे धीरे अपनी वापस फॉर्म पकड़ ली है और धीरे धीरे ये टीम अच्छा परफॉर्म कर रही है। अगर आप पॉइंट्स टेबल देखेंगे तो नंबर सेकंड पोजीशन में लिवरपूल 17 में 12 जीता है, 4 ड्रॉ, सिर्फ एक मैच हारा है। सबसे ज़्यादा 48 गोल स्कोर किए हैं, 13 गोल इन्होंने कंसीड किए, 14 के पॉइंट है। और आज अगर मैन सिटी और चेल्सी पॉइंट्स ड्रॉप करते हैं और लिवरपूल अपना मैच जीतती है तो ये टॉप ऑफ द टेबल में चले जाएंगे। इस वजह से क्या है ना, लिवरपूल के लिए मैच और भी और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर उनको टाइटल रेस में बने रहना है तो। बात करें टॉटनम की, अब आप देखेंगे और टीम ने 15-15, 16-16, 17-17 मैचेस खेल लिए हैं, जबकि टॉटनम ने सिर्फ 14 ही मैचेस खेले हैं। उसका मेन रीजन है कोविड नाइन्टीन की वजह से इनके लास्ट दो वीक्स में 3 मैचेस कैंसिल हुए, जिस वजह से अभी इस टीम ने औरों के मुकाबले कम मैचेस खेले हैं और ये इनको एडवांटेज दे सकता है लॉन्ग टर्म में। अगर आप देखेंगे अभी ये नंबर सेवन पोजीशन में 14 में 8 जीती है, 1 ड्रॉ, 5 लॉसेस हैं, 16 गोल स्कोर किए, 17 गोल कंसीड किए, ठीक ठाक कर रहे हैं अभी तक और 25 इनके पॉइंट है। और जब से एंटोनियो कॉन्टे आए हैं तब से परफॉर्मेंस में सुधार आया है। फिलहाल इस मैच की बात करें तो फेवरेट्स ऑब्वियसली लिवरपूल होने वाली है, जो फार बेटर फॉर्म में टॉटनम के कंपैरिजन में, और यहाँ पे लगातार लिवरपूल कंसिस्टेंट बेसिस में इनके जो स्कोरर्स है वो स्कोर कर रहे हैं, जबकि टॉटनम का ऐसा नहीं है, बीच बीच में कहीं पे ड्रॉट भी आ जा रहा है, मतलब गोल स्कोरिंग में प्रॉब्लम आ रही है। लेकिन कॉन्टे के अंडर में इन्होंने भी अच्छा किया, बट ऑब्वियसली स्मॉल लीग में हम लिवरपूल को ही फेवरेट करके अपनी टीम बनाएंगे। फिलहाल के लिए मैं आपको रिसेंट फॉर्म दिखाता हूँ। लास्ट 3 प्रीमियर लीग मैचेस, 3 लगातार विक्ट्रीज है लिवरपूल की, 1 nil Wolves, 1 nil Aston Villa और 3-1 न्यूकासल। बीच में एक चैंपियंस लीग के मैच में भी 2-1 से मिलान को हराया है। तो बहुत बहुत अच्छी फॉर्म है, पिछले कई मैचेस लगातार ये जीतते हुए यहाँ पे आ रहे हैं। अगर आप टॉटनम देखेंगे, कॉन्टे के अंडर में 3 मैचेस खेले, 3-4 मैचेस खेले हैं, जो लास्ट तीनों प्रीमियर लीग मैचेस उन्होंने जीते हैं। 2-1 लीड्स, बीच में एक कॉन्फ्रेंस लीग हारे, इसकी इतनी वैल्यू नहीं है। 2-0 ब्रेंटफोर्ड और 3-0 से इन्होंने भी नॉरिच को हराया है। तो फिलहाल के लिए इस मैच में मेरे अकॉर्डिंग फेवरेट्स होने वाले है लिवरपूल, बट टॉटनम अपने घर में इनको फाइट देके हराने में पूरी तरह से केपेबल है। तो ग्रैंड लीग में कुछ कॉम्बिनेशन आप टॉटनम फेवर के भी जरूर ले जाइएगा। फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले लिवरपूल की बात करते हैं, तो ये फेवरेट्स हैं, इनके हम मैक्सिमम प्लेयर स्मॉल लीग में पिक करेंगे, यानी कि 6 या 7 प्लेयर मैं लिवरपूल के पिक करूंगा और अपोनेंट के पिक करूंगा 4 या ज़्यादा से ज़्यादा 5 प्लेयर्स।
तो लिवरपूल के लिए इस मैच से पहले सबसे बड़ी न्यूज़ यह है कि वेंडाइक और फेविनियो दो मेन प्लेयर टीम के कोविड 19 के कारण बाहर है, बहुत बड़ा लॉस है। इसके अलावा कर्टिस जोन्स, ओरिगी और इलियट भी अनअवेलेबल है। तो इनकी इलेवन देखते हैं, एलिसन इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर हैं, अलेक्जेंडर आर्नोल्ड, मैतिप, कोनाटे और रॉबर्टसन। फिलहाल किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं लिवरपूल को करूंगा बिकॉज टॉटनम कहीं ना कहीं गोल स्कोरिंग में स्ट्रगल कर रही थी। ऑल्दो लास्ट कुछ मैचेस अच्छे गए बट लिवरपूल का डिफेंस सॉलिड है, वेंडाइक नहीं भी है, स्टिल उनके डिफेंस में क्वालिटी है। तो फिलहाल अगर मेरे अकॉर्डिंग किसी एक टीम की क्लीन शीट आ सकती है वो लिवरपूल है, तो इनके ही हम मैक्सिमम डिफेंडर पिक करेंगे। चार में से मिनिमम तीन तो मैं श्योरली पिक करूंगा, आप चारों भी पिक कर सकते हैं। फिलहाल इनके दोनों full backs Alexander Arnold, Robertson, ये दो मेरे श्योरली टॉप टू चॉइसेस रहेंगे। इवन अलेक्जेंडर आर्नोल्ड तो इतनी अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, जैसे चेल्सी में रीस जेम्स और मैन सिटी में कैंसलो खेलना है वैसे ही ये भी खेलना है, बहुत अटैक कर रहे हैं इस सीजन, दो गोल सात असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं और most of the corner kick free kick लेते हैं। तो ये इवन आप लो स्कोरिंग मैच में या स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी इनको कर सकते हैं। रॉबर्टसन मेरी नंबर टू चॉइस है, ये भी बहुत अटैकिंग प्लेयर है और डिफेंसिव वर्क भी करते हैं। इन्होंने भी अभी तक इस सीजन चार असिस्ट प्रोवाइड किए हैं। बाकी अगर आपको एक ड्रॉप करना है, यहाँ पे आपको फिफ्टी फिफ्टी कॉल लेना होगा अपना कॉल। मैतिप कोनाटे में दोनों में से कोई भी अच्छे पॉइंट दे सकता है, तो ये वाला कॉल आपका है। इधर आप मैतिप पिक करें, इधर कोनाटे, सेफ मैतिप रहेंगे बिकॉज इनका सिलेक्शन आई है, आप कोनाटे के साथ भी जा सकते हैं। दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, अब ये पूरा लक वाइज है कि दोनों में कौन ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट देगा। अब फेविनियो नहीं है, उनके प्लेस में कीता खेलेंगे, डिफेंसिव मिडफील्ड रोल में इग्नोर किए जा सकते हैं। जब ये सेंट्रल मिडफील्ड में खेलते हैं कभी कभी रैंडम गोल्स मारते हैं, बट आज एक्सपेक्टेड है डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे तो अभी के लिए ज़्यादा इससे अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं तो कीता इग्नोर करते हैं। हेंडरसन एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे, विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे खासे फैंटेसी पॉइंट देते हैं, बट इनसे प्रॉब्लम क्या है ना मेरे को, कभी कभी ये जल्दी रैंडम सब्सिट्यूट आते हैं सिक्सटी फाइव सेवेंटी मिनट के मार्क में, यही एक कंसर्निंग साइन है। वैसे एक इंजन है जो डिफेंसिव वर्क भी करता है, ऑफेंसिव वर्क भी करता है और रैंडम गोल असिस्ट भी मारता है, दो गोल तीन असिस्ट है, तो मिडफील्ड में एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन हेंडरसन रहेंगे, श्योरली आप कंसीडर कर सकते हैं। मैं मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ लेकिन कंसीडर किए जा सकते हैं। ऑक्सलेड चैम्बरलेन ये एक हिट एंड मिस स्कोरर हो सकते हैं, बट अगर इनका गोल असिस्ट नहीं आया उतने पॉइंट नहीं देते, ठीक ठाक पॉइंट देते हैं, बट अभी के लिए ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, स्मॉल लीग में इग्नोर करते हैं। फॉरवर्ड थ्री तीनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। साला अभी तक प्रीमियर लीग के one of the best player रहे हैं, सत्रह मैचेस में ऑलरेडी पंद्रह गोल आठ असिस्ट कर चुके हैं, तो रेड हॉट फॉर्म में है। अभी सत्रह मैचेस में जो प्लेयर पंद्रह गोल मार रहा है और साथ में आठ असिस्ट है, तो आप समझ सकते हैं कितनी अच्छी फॉर्म में है। साथ में ऑन पेनाल्टीज है, तो एक डिफॉल्ट कैप्टनसी ऑप्शन हो जाते हैं इस मैच में। मो साला मस्ट पिक रहेंगे। जोटा भी बहुत अच्छी फॉर्म में, नौ गोल ये भी स्कोर कर चुके हैं, एक असिस्ट भी है, तो जोटा जैसे प्लेयर को भी ड्रॉप करना यहाँ पे रिस्की होगा अगर हम लिवरपूल फेवरेट मान रहे हैं, तो जोटा भी मस्ट पिक रहेंगे। हाँ, अगर आपको लग रहा है ना जोटा का गोल असिस्ट नहीं आएगा तो पिक मत करना, उतने पॉइंट नहीं देते। फिर आप केन और सन दोनों को पिक कर सकते हैं, जो अपोनेंट टॉटनम के दो बेस्ट प्लेयर है, बट अभी के लिए मैं यहाँ पे लिवरपूल फेवर कर रहा हूँ तो मैं जोटा को भी पिक करूंगा। माने लास्ट एक दो मैच ऐसे गोल असिस्ट नहीं आया, बट इनको अंडर एस्टिमेट नहीं किया जा सकता। साला के बाद ये सेकंड बेस्ट अटैकिंग ऑप्शन माने जाते हैं इस टीम के, सात गोल एक असिस्ट इनका भी है, कभी भी गोल मार सकते हैं, तो माने भी मस्ट पिक रहेंगे। अब फिलहाल ये लिवरपूल की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से एक्सप्लेन कर दी।
Alexander Arnold, Robertson, Salah, Mane, Jota, ये पांच मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक प्लेयर हैं। सिक्स में मैटिप कोनाटे में अपना कॉल ले सकते हैं, आप दोनों को पिक कर सकते हैं, नहीं तो मैटिप कोनाटे में किसी एक और हेंडरसन के साथ आप जा सकते हैं। कोई जोटा ड्रॉप कर रहा है, किसी को लग रहा है फ्लॉप जाएंगे तो जोटा ड्रॉप करके आप मे बी एक्सलेट चैम्बरलेन पे पंट ले सकते हैं या कीटा जैसे प्लेयर पे पंट ले सकते हैं। फिलहाल ये अभी तक के इनके सीजन के स्टेट हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर से रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं टॉटनम की। तो टॉटनम के लिए सबसे पहले तो क्या है, स्क्वाड में कौन सा प्लेयर खेलेगा इसकी गारंटी भी कुछ नहीं है, बिकॉज इनकी बहुत सारी कोविड नाइन्टीन हुआ है बहुत सारे प्लेयर्स को लास्ट मोमेंट में और बहुत सारे प्लेयर्स बाहर भी हैं। तो फिर भी देखते हैं। तो मैं मेरे पास अभी जो रिपोर्ट आई है उसके अकॉर्डिंग, मतलब जो मैंने इंग्लिश वेबसाइट में कुछ देखा, Lucas Moura skip, Romero, Bryan Gil ये बाहर है और कहीं ना कहीं होइबक भी डाउटफुल है, उनकी ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है, लेकिन उनके मैंने देखा मोस्ट ऑफ द इलेवंस में होइबक का नाम नहीं है। तो फिलहाल देखते हैं। लोरिस इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, इनको रिकमेंड करूंगा बिकॉज लिवरपूल बहुत अटैक करती है तो ये अच्छे सेव्स कर सकते हैं। थ्री इन द बैक में खेलते हैं कॉन्टे के अंडर में, डाविंसन सेंचेस, एरिक डायर और बेन डेविस इनके तीन सेंटर बैक्स होंगे और एमरसन रॉयल और रेगुलोन होंगे इनके दो विंग बैक्स। ये पांचों प्लेयर Dream11 में डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड हैं। फिलहाल अगर रेगुलोन नहीं खेले इनके प्लेस में रायन सेसनॉन खेलेंगे बिकॉज रेगुलोन भी डाउटफुल है। अगर रेगुलोन खेलते हैं ये मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे इनके डिफेंस में, बिकॉज कॉन्टे जो है ना उनके अंडर में जो विंग बैक्स होते हैं बहुत अटैक करते हैं। अपने पास्ट में चेल्सी में जब कॉन्टे खेलते थे देखा होगा, इंटर में भी देखा हकीमी जैसे प्लेयर। तो और जब से कॉन्टे आए रेगुलोन हो गए, एमरसन हो गए, इनके परफॉर्मेंस में भी इंप्रूवमेंट आई है। एक गोल तीन असिस्ट है। अगर यही इलेवन खेलते हैं रेगुलोन मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे, बट अभी के लिए मैं इनको एडजस्ट नहीं कर पाया था बिकॉज इनका क्रेडिट था नाइन, लेकिन अगर आपके पास क्रेडिट भी प्रॉब्लम नहीं होती श्योरली इनको सबसे पहले पिक करना। अभी के लिए मैं गया हूँ एमरसन रॉयल के साथ, जो रिगुलोन के बाद मेरी सेकंड चॉइस है। ये ठीक ठाक डिफेंसिव वर्क कर रहे हैं और असिस्ट पोटेंशियल भी इनके पास है। बाकी बेन डेविस ने भी अभी तक ठीक ठाक किया। डायर सेंचेज कोई भी रैंडम हेडेड गोल मार सकता है, लेकिन अभी के लिए मेरी सबको मैं पिक नहीं कर सकता, मैं लिवरपूल हैवी डिफेंस लेके जा रहा हूँ, तो मे बी एक या ज़्यादा से ज़्यादा दो पिक करूँ तो वो मेरी रेगुलोन एमरसन डेविस में कोई दो या कोई एक रहेंगे, बट क्रेडिट प्रॉब्लम की वजह से मैं रेगुलोन पिक नहीं कर पाया तो मैं गया हूँ एमरसन के साथ। अब मैं न्यूज़ पढ़ रहा हूँ कि कहीं आज डेली अली को रैंडम स्टार्ट मिल सकता है, इनको कॉन्टे उतना लाइक नहीं करते, बट क्या है ना प्लेयर्स की कमी की वजह से बहुत सारे प्लेयर्स बाहर हैं, तो डेली अली को रैंडम स्टार्ट दे सकते हैं। बट मेरे अकॉर्डिंग ना अगर इनका दिन खराब हो इनको वो जल्दी सब्सिट्यूट भी कर देंगे, बिकॉज वो इनको उन्होंने ओपनली बोला है कि वो डेली अली को लाइक नहीं करते और वो जनवरी में क्लब छोड़ के भी जा सकते हैं। तो अभी के लिए अली को ग्रैंड लीग में पॉइंट पिक के तौर पर ट्राई करना।
स्मॉल लीग में इग्नोर करेंगे बिकॉज ये भी कॉन्टे को इंप्रेस करना चाहेंगे और ये पास्ट में गोल्स इन्होंने काफ़ी मारे हैं, तो कहीं ना कहीं क्या भरोसा रैंडम गोल आ जाए तो एक पॉइंट पिक हो सकते हैं। डेली अली मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ, विंग्स एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो सकता है अगर होइबर्ग नहीं खेले, अच्छे डिफेंसिव पॉइंट आपको दे सकते हैं। तो अभी के लिए एट पॉइंट फाइव में मिल रहे विंग्स मिडफील्ड में एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं, पास्ट में इन्होंने अच्छा किया है। बगवाइन इग्नोर कर सकते हैं, हिट एंड मिस प्लेयर है, अगर गोल आया अच्छे पॉइंट देंगे, गोल नहीं आया बिल्कुल पॉइंट नहीं देते, कभी कभी रैंडम गोल आ जाता है, बट ग्रैंड लीग में ट्राई करना। सन केन में आप एक ही पिक कर पाएंगे बिकॉज अगर आप जोटा साला दोनों पिक करें तो सन केन में आपके पास एक ही स्पॉट बचेगा, दोनों ही फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है जोटा और साला के साथ। ज़्यादा सेफ सन रहेंगे जो इस श्योरली इस सीजन के one of the best player रहे हैं, इनके छः गोल दो असिस्ट कर चुके हैं, बट मैं अभी भी केन को प्रीफर करता हूँ, मेरे one of the favourite personal favourite player हैं, एक गोल एक असिस्ट है सिर्फ, लेकिन केन जैसे प्लेयर को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, कभी भी फॉर्म में आ गए हैट्रिक मार देंगे फिर अपोनेंट कोई भी हो। तो केन एक बहुत बड़ा प्लेयर है जो इस सीजन थोड़ा स्ट्रगल कर रहा है, बट जब से कॉन्टे है कॉन्फ्रेंस लीग में मुझे याद है इन्होंने एक हैट्रिक मारी, अच्छे क्वालिटी प्लेयर है। सेफ जाना है, सन पिक करना, हल्का रिस्क लेना है, केन पिक करना, बट केन के पास पेनाल्टी भी यहाँ पे होने वाली है, तो ये वाला कॉल आपका है। अगर आप जोटा ड्रॉप कर रहे हैं आप दोनों को पिक कर सकते हैं। बाकी अगर होयबर्ग खेलते हैं वो एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेंगे, बट उनका अभी कोई श्योरिटी नहीं है कि खेलेंगे या नहीं, और कोई क्लियर खेलता है Telegram में अपडेट हो जाएगा। तो ये टॉटनम की प्रोबेबल इलेवन थी, यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन कर दी और ये इनके अभी तक के स्टेट हैं इस सीजन के। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है मैं एक टू वन या एक टू नील लिवरपूल विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। अभी के लिए ये मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर लोरिस टॉटनम के लिए, तीन डिफेंडर लिवरपूल के लिए आप मैटिप के प्लेस में कोनाटे ले सकते हैं और एमरसन जूनियर मैंने लिया, एमरसन रॉयल जो है, साला मेरे कैप्टन है, माने हैं, जोटा है और हेंडरसन पे मैंने पॉइंट लिया, पॉइंट नहीं मतलब हेंडरसन को मैंने पिक किया है। यहाँ से मैंने विंग्स लिया और केन लिया, केन के प्लेस में आप सन ले सकते हैं। अगर आप जोटा पिक नहीं कर रहे आप केन सन दोनों पिक करके यहाँ पे नेविगेटर ऑक्सलेट चैम्बरलेन ले सकते हैं या यहाँ पे एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा डिफेंडर ऐड कर सकते हैं। उस केस में एमरसन को आपको किसी दूसरे प्लेयर से मिडफील्ड में रिप्लेस करना होगा। फिलहाल डिफॉल्ट कैप्टन साला रहेंगे, सेफ वाइस कैप्टन है माने और यहाँ पे अलेक्जेंडर आर्नोल्ड। आप जोटा को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं, आपको लग रहा अपोनेंट मारेगा, केन या सन को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो ये डेमो रफ टीम थी, जो भी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद Telegram Channel में मैं अपडेट कर दूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।